पूरे देश पर बात आ गई लेकिन शुकर है सोसल मीडिया के उसकी खंगाली जाचली काड़ी नहीं तो यह किसानों के मंड़ पर मंड़ जाती बात तो उन्होंने जो कहा इस भाली बात था थो ठीक ही कही है मन की बात में लेकिन थोड़ी सी मन की बात में और पहले सो इंकी मन की समझनें और यूदी को अब कल के टॉर आख ऊतलॉ तो आप उन्हें को बस में बात है यहां पर आके रुखती है कि समाधान होना चीह है आंदोलन सही दिसा में होके समाप्त हो जावें तो क्या लग रहा है कि अब पहले ऐसे हो गया ऐसे लोगों की वज़े से हो गया और हमें आतंकवादी और यह बता रहे हैं उनके लोग सबसे पहले था था मुन्हें बरखास्त करो बिल्कुल पार्टी से क्योंकि दल कोई बुरा नहीं होता है व्यक्ति बुरते बुरे बुर पार्टी को नाम बदनाम होता है कोई भी वह पार्टी ओ ऐसे व्यक्ति की वज़े से उन्हें पहला सुथा परखात करें जिननने यह बात कही है इन्हें खदेड़ आतंकवादी यह वह तिलक लगा रहे हैं जो विदायक है ठीक है पहला तो उन्हें बरखास्त करो दूसरी बात हम तो उम्मीद उनसे शुरू सही कर रहे हैं अगर वो अमारी उम्मीद या अमारी प्रार्थ न सुन लेते तो यह 26 जनवरी वाला दिन नहीं आता ठीक है अगर किसी का मन धप्रेड करने का यह प्रेड में सामिल होने का तो 10-20 आदमी वैसी चले जाते टिकट विकट स अब आने वाले कल में ऐसा कुछ ना हो अनुरोध करते हैं भाईया सभी से ध्यान से रहना बहुत और समझदारी से रहना और किसी ऐसे ऐसा माजिक तक को अपने बीच में बढ़ने मत देना क्योंकि आगया भी आंदोलन चल रहा पता नहीं मोदी जी से कब तक चलवाना चा कि वो उसका रेट खुद निर्धारित करें लेकिन किसान कोई नहीं है किसान तो बस यह करा एक MSP वो कर दो पकी ठीक है हर व्यक्ति को अधिकार है यूँ हुका से तुमने खरीदा यूँ भी बेचने वाले नहीं 100 प्या में बेचा होगा तुमारे कहने 170 में ना दिया होग लेकिन जो लोनी के विजायक है नंद किस और गूजर जो उनकी भासा है आतंगवादी आप लोगों को कहा है ऐसे ऐसे व्यक्ति तो ही देखिए बात नहीं बनने देते ऐसे व्यक्ति बात को खराब करते ना सरकार के और किसानों के बीच में बात्चीत हो रही उन्होंने आ लिकालो आप इन फ्यूचर यह तुम्हें ज्यादा रूप दूसरा वाला देने वाले ऐसे ऐसे व्यक्ति क्योंकि घदनाक हो सकते हैं अब देखिए काम उन्होंने किया बदनाम पूरे पूरे होगी एक मचली साले तलाब को गंदा करते तो ऐसे लोगों को लिकालना चाहि अच्छा जिन्दा कर दे सास ले अपनी जैब मैं इस तारिको रात को भो नहीं आते अच्छा इए व्यक्ति हमें ये बात कहता हूं आतंकवादी नहीं ख़देड़ेंगे क्या वो व्यक्ति दूसरे में सांस डालने का काम कर रहा है वो व्यक्ति तो देश में हिंसा को बढ़ावा दे रहे हैं ठीक वो व्यक्ति गुंडे पालने का काम कर रहे हैं कह रहे हैं हमारे लोग भी है इनको ख़देडने में वो व्यक्ति अब आप देख लो सांस देने का का कर रहे हैं या हिंसागू बढ़ावा दे रहे हैं या गुंडे पाल नहीं तैयारी कर रहे हैं आप मेरे से जादा बहतर जानते हो लेकिन जो अठाइस तारिक की रात को पिरसासन की पूरी तैयारी जी आपको में लग रहा था कि आंदोलों नों फत्म है देखिए उम्मीद थ कर मजबूती पैदा करा इस आंदोलन में वही किया और दूसरी बात सुप्रिम कोट की बात का भी तो उलंगन करा उन्होंने सुप्रिम कोट ने ये बात कही थी किसाना अंदोलन कर सकता है उसके बाद भी पुलिस उनको अरेश्ट करने आई किसके कहने पर पुलिस अरेश् वो क्योंकि सुरू साही दवाब बनाते हैं नेता पुलिस पर पुलिस मजबूर हो जागती है लेकिन अब यह आंदोलन है जन अंदोलन हो गया तो यह जो भावना थी प्यार महबत किसानों का था उसने एक रुख ले लिया आसुओं का जन सहलाव सच्चाई का आया ना क्यों पर लगे हुए थे तो इसलिए आंदोलन को तो रुख और मजबूती होनी ही थी इन लोगों की यह हरकत जो करिये ना इननने इनसों कोई डर नहीं है देखे थोड़ी देर के लिए दिक्कत तो होई गई थी क्योंकि 26 जनवरी वाली लोग अपने घर चले गे ते कुछ बाक 000विपज सामने यह नहीं है तो जानना चाहरे रोड काहे को बंद कर दी अब रोड आने जान में इधर की दिक्कत आप लोग कर रहे हो किसके कहने पर कर रहे लेकिन पानी और हवा अपने रास्ता खुद बना ले कंगे न कंगेस्ता आई रहे हैं आरे पबलीक परेशान आप कर रहे हो हम नहीं कर रहे हैं बहुत अची बात आपने कई ताकी जनता हम से नाराज हो जाँ लेकिन जनता होने की नाराज नी क्यूकि उन्हें पटा रोड किस ने रोक दिया है किसानों ने रोका है यह बैरिकेटिड पुलिसने लगाए हैं तो मेरे जितनी भी भारत की जनता आंदोलंचे अगर कोई भी प्रेशान हैं मैं पूर्णम पंडित भाई है सभी सब माफी मांगती हो और जादा से जादा आप लोग सहयोग करें वोडर पर तो किस इस्थाने निवासी कहां भाई है जब हम दिल्ली में गए हमने हैं सुपर वेस कर दिल्ली की जनता ने फूल बरसा है पानी की भी व्यवस लोग नहीं है निप्टा जाग निमट नहीं रहें आपको निपता कैसे निमट रहें एक देखिए सिंगू बोर्डर पर ठीक है सिस्टम अब ठीक है ना क्यूंकि सभी सेनुरोध है सभी संगट हैनों से देश के किसान युवाव महिलाओं से एकत्रित रहें बिखरें नही होता है चोथी किलास में चैप्टर आता था एकता में बल तो एकता में बल है आप सच्चाई के लिए हैं और तो आपका बल बढ़ेगा दिन पर दिन और ऐसे लोगों से ऐसे ही निप्टा जाएगा और मीडिया का समर्थन सोसल मीडिया का मिलता रहे टाइम टाइम पर तो बिल्कुल हाथ जोड का अनुरोध है सभी से मेरा सोसल मीडिया जितने भी यूटूब चैनल जितने भी ये लगे हूँ और बाकी जितने भी हैं सची तस्वीर दिखा रहे हैं आप लोग ऐसे दिखाईए क्योंकि पत्रकारीता का काम होता है सच कराना ठीक और गलत में तो और भी लोग और भतेरे constitutional तुम सच कर रहे हो सची करते रही है गिरप्तारि हो रही है किस बात पर हो रही हो वो उन्होंने ट् dedicated करें उनकी काहेक को नए नहीं बहुतार में पत्रकान माय बाई नेỗ पतानी कई करती त्याकर दूघ सच बोलता है सच दिखाता है उसकी आवाज को यह दवाते हैं क्यों दवारे भाया उन्हें भी पकड़ो ना जो यहां पर बवाल करके गए उन्हें पर खास करो अपनी पार्टी से यह काम करो ना सही वाला सुधीर चोदरी डियने में दिखा रहे थे कि राकेश टिकैट जी जो है उनके पीछे जनता नहीं है और कौन ही हो वो करते कि वह एलक्षन तो जीत नहीं सकते हैं उनका एक ही काम है कि कैसे मीडिया पर रहा जाए तो वह है अंदोलन और अंदोलन का सारा लेके वह यहां पड सरकार को अगर ऐसा लग रहा है तो किसानों की मांग पूरी कर दीजी अगर तुम्हें इसी बात कर रहे है वह अपने घर चले जाएंगे क्यों बैठेंगे आप मेरी बात सुनिए सुधीर चोदरी साब आपके बड़े इंटर्व्यू देखे मैंने स्क्रिप्ट वाले पीछे ऐसा लग रहा है इस पैसला आप डर रहे दीखो इस बात से कि टिकैर साब के पीछे इतनी जनता है इतना जनता जनार दन है तो मुझे तैसा लग रहा है कहीं आपको खत्रा हो रहा है कौन सा आपको उस वाली सीट सो चुनाव लड़ना चौदरी साब